हेलो दोस्तों मेरे चानल को आपका स्वागत है आज हम बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने वाले हैं तो इस नाश्ता बनाने के लिए एक बोल लेंगे और बोल में हम एक कप आटा डालेंगे एक टीस्पून जीरा एक टीस्पून चिली फ्लेक्स एक टीस्पून पेपर डालेंगे और हम इसे अच्छे से मिलाएंगे दोस्तों इसे अच्छे से मिलाईए और अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून टमाटर की पेस्ट और इसमें एक उबला हुआ आलू डालेंगे और थोड़ा पानी डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे और पानी डालके इसको ठिक बैटर आने तक अच्छे से मिक्स करते हुए हम बनाएंगे इसको अच्छे से मिलाएंगे और दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसा होना चाहिए और अब हम एक पान लेंगे और पान में ये मिश्रन को डालेंगे और छीले बनाएंगे तो हम इस चीले को दोनों तरफ सुनहेरे रंग होने तक पकारेंगे अब वीडियो में देख सकते हैं जब ये चीले ऐसे हुएंगे थोड़ा पकेंगे तो हम इसमें तेल डालेंगे और दूसरी तरफ भी इसको पकाएंगे दिखिए ऐसा सुनहेरा रंग नाना चाहिए और बस हो गया ऐसे ही सारे चीले को बनाएए दोस्तो आप इसे टोमाटो केचप से भी खा सकते हैं ऐसे ही का सकते हैं बहुत अच्छे लागेगा दोस्तो दोस्तो यह रेसिपी बहुत अच्छा है बहुत सिंपल है बनाने के लिए जल्दी हो जाता है और इसकी टेस्ट ला जवाब है यह आप सुबह के नाश्टा बना सकते हैं नई तो शाम के नाश्टे बना सकते हैं मुझे जरूर बताइए कि अगर आप यह बनाए हो तो आपको कैसा लगा होगा कमेंस में बताइए और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो आप एक लाइक देना मत बूलिये और एसे ही और अच्छे वीडियो अच्छे कुकिंग रिस्पीस के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले यह चीले बहुत स्वादिश्ट है अब ज़रूर ट्राइ करना